नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे चैनल क्यों रिनी अरुएदा पर आज हम बात करने वाले हैं निम्बू के रज के कुछ बेहतरिन फाइड़ों के वारे में जो शाहिद इससे पहले आपने ना सुने पढ़े होंगे दोस्ता आपको बताते हैं इससे कुछ जुड़े बड़े फाइड़े लेकिन उससे पहले अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब नहीं कहें तो कर लिए हम आपके लिए ऐसी हैस्ट फिप्स की वीडियो सुलाते रहते हैं आप सभी को बता दें निम्बू के रस के फाइड़े ये हैं कि नत्मे में दो से तीन बूंद निम्बू का रस गिराने से नाक से जो खून पहता है वो बंध हो जाता है ये हैं आजमाया हुआ बहतरे नुस्का है कई लोगों के द्वारा इसके साथ ही निम्बू एवं अद्रक की चटनी खाने से भूख खुल जाती है ये परियोग कम से कम एक हफते तक करना चाहिए इसके साथ ही निम्बू की फाक पर जरासी पिसी हुई काले मिर्च और जरासी शकत डाल कर दीरे दीरे अगर आप चूसे या चाटेंगे तो इससे उल्टिया बंध हो जाएगी जो आपकी सफर की वक्त उल्टिया आती है या फिर आपके वैसे ही उल्टिया आती है निम्बू का रस छना हुआ दो चम्मच जेतुन का तेल तीन चम्मच और ग्लिसरिन आदा चम्मच तीनों को मिला कर रोई के फाहे से बवासीर के मस्टों पर बार बार लगाए तो ये बिमारी दूर हो जाएगी दिल घवराने चाती में दर्ध होने तथा सीने में जरन आदी को दूर करने के लिए एक निम्बू की शिकंजी बनाकर घूट घूट पीए ये सारी बिमारी दूर हो जाएगी निम्बू का रस गरम पानी में डाल कर शाम के शमे पानी पीने से पेट में बनने वाले अमल पित नश्ट हो जाते हैं यह थे निम्बू के रस के कुछ बड़े फाइदे अगर आपके सर में ज्यादा खुजली होती है और उस खुजली को मिटाना चाहते हैं उस डेंट्रफ चीज को मिटाना चाहते हैं तो निम्बू को रस को रगर दीजिए अपने बालो की जड़ो तक कुछ ही दिनों में आख फरब पाएंगे कि आपके बाल में जो खुजली होती थी वो मिटती भी दिखाई देगी यहें निम्बू रश के कुछ बड़े फाइदे ऐसी और हाज टिप्स के लिए हमार साथ बने रहे धन्यवाद दोस्तों सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल इकन फो लेटेस्ट अबटेस्ट